Welcome to shorthand vidyalaya. दोस्तों, ये डिक्टेशन 140 शब्द प्रति मिनट की रहेगी। ठीक है, ये आपके छत्तीसगढ़ विधानसभा का जो स्किल होने वाला है उसके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। वहाँ आपको पाँच मिनट की डिक्टेशन रहेगी और स्पीड आपको वहाँ पर जो बोली जाएगी वो रहेगी 140 शब्द प्रति मिनट की। ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर आपको ज़्यादा वर्ड की प्रैक्टिस करा रहे हैं ताकि आपका स्किल क्वालिफाई हो सके। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो लोग पहली बार विजिट किए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, ऑल नोटिफिकेशन में लगाइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन को। रेडी स्टार्ट। महोदय, भगवान बुद्ध ने अपने सील में इन सभी गुणों पर यथोचित बल दिया है और व्यवहार की दृष्टि से उनका विवेचन किया है। बुद्ध जयंती समारोह द्वारा संसार के राष्ट्रों को सुख तथा शांति देने वाले भगवान के संदेश को स्मरण करने और उसका चिंतन करने का जो अवसर मिला है, मैं समझता हूँ कि यह मानव जाति का सौभाग्य है। मेरी यह धारणा है कि निजी सुख और शांति के हित में मानव उस संदेश की ओर अधिकाधिक ध्यान देगा। यह प्रसन्नता की बात है कि कई एक राष्ट्रों ने पंचशील के सिद्धांतों को स्वीकार कर लिया है। इस सिद्धांत पर आचरण द्वारा पारस्परिक मतभेद निसंदेह कम किया जा सकता है और राष्ट्र बल प्रयोग अथवा युद्ध से मुक्त हो सकते हैं। भगवान बुद्ध का समस्त जीवन, उनके सारगर्भित प्रवचन और उनका संदेश प्रत्येक व्यक्ति के लिए उपलब्ध है। कोई भी व्यक्ति उनसे लाभ उठा सकता है और अपनी आत्मा को उन्नत कर सकता है। हमारे देश में जहाँ भगवान ने निर्वाण प्राप्त किया और प्रथम उपदेश दिया, महात्मा बुद्ध का जनता के हृदयों में ऊंचे से ऊंचा स्थान है। प्राचीन सभ्यता के अनुसार भारत के लोगों ने उन्हें कालांतर में ईश्वरीय अवतार का पद दिया था और इस देश से बौद्ध मत के लुप्त हो जाने के बाद भी विष्णु के रूप में उनकी पूजा बराबर होती रही। भगवान बुद्ध की विचारधारा तथा उनके सदुपदेश का हिंदू विचारधारा पर गहरा प्रभाव पड़ा है और बौद्ध शील आज भी हिंदू धर्म का एक अंग है। मैं विनम्रतापूर्वक एक और बात कहना चाहूँगा। भगवान बुद्ध ने इसी भूमि में निर्वाण प्राप्त किया और यहीं उन्होंने धर्म प्रचार की व्यवस्था की। सदियों तक इस देश की अधिकांश जनता बौद्ध मत की अनुयायी रही और यहाँ के प्रतापी नरेशों और धर्मरत भिक्षुओं के अध्यवसान से बौद्ध मत का देश देशांतरों में प्रसार हुआ, किंतु संयोग से अथवा कुछ ऐतिहासिक कारणों से बौद्ध मत प्रायः भारत से लुप्त हो गया। यह सब होते हुए मैं कह सकता हूँ कि 2000 वर्ष की इस समस्त अवधि में भगवान बुद्ध के प्रति यहाँ के लोगों की आस्था तथा श्रद्धा बराबर रही। विश्व के इतिहास में शायद और कोई ऐसा उदाहरण नहीं मिलेगा। मुझे कोई भी दूसरा देश ऐसा दिखाई नहीं देता जहाँ कोई अवतार हुआ हो और समस्त जनता कुछ समय तक उसकी अनुयायी रहकर किसी अन्य मत को अपना चुकी हो, परंतु फिर भी उस देश में उस अवतार का वही आदर और उसके प्रति वही आस्था की भावना बनी रही हो जैसी भारत में भगवान बुद्ध के प्रति हजारों वर्षों से रही है। हो सकता है कि यह सहिष्णुता और यह उदारता इस देश को स्वयं भगवान बुद्ध की ही देन हो। इस समय मानव एक संध्याकालीन समय से होकर गुजर रहा है। भौतिक विज्ञान एक पराकाष्ठा तक पहुंच चुका है। ऐसा मालूम पड़ता है कि मानव ने भौतिक संपन्नता को ही सुख का एकमात्र साधन मान लिया है। महोदय, भारत विशेषकर गांव में ही बसता है और यद्यपि इन दिनों शहरी जनसंख्या बड़ी तेजी के साथ बढ़ रही है, पर यह आज भी सच है कि भारत ज़्यादातर गांव में ही बसता है। गांव और गांव वालों की उन्नति के लिए जो कुछ भी किया जाए उसका केवल स्वागत ही नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको प्रोत्साहन देने के लिए सरकार और लोगों को प्रत्येक संभव प्रयत्न करना चाहिए। महात्मा गांधी इसलिए गांव के विकास पर बहुत जोर दिया करते थे। यह एक बड़ा शुभ विचार है कि आज उनके जन्मदिन पर इस सामुदायिक विकास योजना को प्रारंभ किया जा रहा है। इस देश में सामुदायिक विकास और सामुदायिक योजना नए शब्द हैं, पर यह विचार बहुत पुराना है। इसका मौलिक तात्पर्य किसी एक दिशा में उन्नति के विपरीत चहुमुखी उन्नति से है। अधिक अन्न उपजाओ संबंधी कार्यक्रम से तथा विभिन्न राज्य सरकारों और गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा देहात सुधार के क्षेत्र में किए गए कार्य के हमारे अनुभव से यह सिद्ध हो चुका है कि देहाती जीवन के सभी पहलू एक दूसरे से संबद्ध है और यदि एक एक पहलू को अलग अलग लिया जाए तो स्थायी परिणाम प्राप्त नहीं हो सकता। इसका यह अभिप्राय नहीं कि विशिष्ट समस्याओं को महत्व न दिया जाए, परंतु उनसे संबंधित आयोजन किसी विस्तृत योजना के ही अंग होने चाहिए और वे समस्याएं उस योजना के अंतर्गत आ जाएं। इस काम में सफलता तभी मिल सकती है जब सरकारी व्यवस्था, गैर सरकारी नेतृत्व और जनता के उत्साह में परस्पर सहयोग हो और खेती, शिक्षा, स्वास्थ्य, सफाई, पशु सुधार तथा बेकारी दूर करना इत्यादि सभी प्रकार के काम एक साथ हाथ में लिए जाएं। महात्मा गांधी की प्रेरणा से उनके अनुयायियों ने देश के अनेक भागों में इस प्रकार के काम बहुत निस्वार्थ भाव से किए हैं और दूसरी संस्थाओं तथा व्यक्तियों ने भी इस दिशा में बहुत कुछ किया है, लेकिन पर्याप्त धन और यथेष्ट मात्रा में विशिष्ट काम करने वाले न मिलने के कारण उनका विस्तार न तो उतनी दूर तक हुआ और न उतनी तेजी के साथ हुआ जितना हम चाहते थे। भारत और अमेरिका के बीच जनवरी उन्नीस सौ बावन में हुए प्राविधिक सहयोग समझौते से इस दिशा में उन्नति की नवीन संभावनाएं पैदा हो गई हैं। मेरा बराबर यह विश्वास रहा है कि भारतीय किसान खेती के काम में कुछ नौसिखिया नहीं और उसे इसका कई पीढ़ियों का अनुभव है। बिहार के किसानों ने पिछले बीस वर्षों में जिस तेजी के साथ नए प्रकार के गन्ने की खेती अपना ली है, उससे यह बात प्रमाणित हो जाती है कि भारतीय किसान लकीर का फ़कीर नहीं, जो नए सुधरे हुए तरीकों को अपनाना नहीं चाहता। इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि उसे इस बात का संतोष और विश्वास दिला दिया जाए कि किसी नई पद्धति से या किसी नई किस्म की चीज़ उपजाने से उत्पादन अधिक होगा। देश के सामने खाद्यान्नों का प्रश्न अत्यंत महत्व का है। स्टॉप।